प्रेस्क्राइब करें मेडिशनल नौलेज हिंदी को सबसे पहले मेडिशन से जुड़ी जानकारी के लिए इसको डेमेटोलोजी जनरल फिजीशन और बहुत सा या अधर फिजीशन इसको रिकमेंटेट करते हैं के अंदर एक सिंगल मॉलिकुल डाला गया है सिपोडोक्सिम प्रोक्सिटेल तो हंडेड हमजे इसके अंदर डाला गया है दस कोली का पूरा ये एश्ट्रीप रहता है जिसका एहमार पी 150 रुपीज रहता है तता ये बेक्ट्रे इंप्रिक्शन में यूज़ किया जाता है ये टेबलेट तो इस टेबलेट के बारे में मैं संपुन जानकारी देने वाला हो कि इसको क्या क्या डोजेस रहता है कब तक इसको डोक्तर रिकमेंडेट करते हैं तता किन किन के एसस में इसको लिया जाता है तो संपुन जानकारी इस वीडियो में मिलने वाला है तो आपको इस वीडियो को पूरा देखने इस कैपसुल के बारे में संपुन जानकारी मिल सकेगे इसको किन किन के एसस में दिय जाता है तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंटो के जीपोर्ट टूहंडेड्ड एमजी टबलेट के अंदर सिंगल मोलिकूल डाला गया है जो की ट्रीटमेंट करती हैं बैक्टरियल इंपेक्शन से तता ही इस टबलेट को अगर आप जादा खा रहे हो डोक्त की सला से नहीं खा रहे हो तो कुछ साइड डिपेक्ट भी हो सकते हैं जैसे कि आपकी स्कीन पर बहुत सारे रस्स आ सकते हैं आपको नोजिया हो सकता है आपको डायरिया हो सकता है यह सब कॉमन साइड डिपेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं तो इस टेबलेट को आपको का इसका कोई प्रॉल्म नहीं है तो इस टेबलेट कैसे काम करती है कि जो कि एक एंटी बायोटी के जो कि बैक्टरिया को किल करता है तब प्रिवेंड करता है उसके सेल्स वाल को ताकि बैक्टरिया सर्वाइल नहीं करेगा और उसका मल्टिपिक्लेशन नहीं होगा और इस प पर बदा सकते हो और इसके बारे में कुछ भी डाउट है तो आप मैं पूछ सकते हो चैनल पर वीडियो पर पहली बार आप भी जिट किये हो तो हमारे चैनल को जुरू सस्क्राइब करें साथ में बैल आइकन को दोबा दे जब भी मैं नेक्स्ट टूडियो अपलोड करो तो आप तक एक नोडिफिकेशन पहुँच जाए तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट टूडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखे लिए